नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल success place में। इस वीडियो में हम बात करेंगे IT sector के चार जो बेहतरीन share है TCS, INFOSYS, WIPRO और HCL के बारे में। और यहाँ पर हम डिटेल कंपैरिजन करेंगे इस चारों share में कौन सा बेस्ट share है, आपको किस में इन्वेस्ट करना चाहिए। पूरी तरह से फंडामेंटल और टेक्निकल एनालिसिस के माध्यम से आप कंप्लीट रूप से इस सारे shares के बारे में, ये जो चार shares है TCS, INFOSYS, WIPRO और HCL technology, इसके बारे में जान पाएंगे और आप खुद से निर्णय ले पाएंगे कि किस share में आपको इन्वेस्ट करनी चाहिए। तो ये सबसे पहले हम TCS की बात करते हैं। TCS सबसे बड़ी कंपनी है IT sector की। तो सबसे पहले हम TCS की बात कर लेते हैं। तो देखिए TCS, यहाँ जो हमारे चार्ट उपलब्ध है 2004 से लेकर के अभी तक का, तो 2004 से लेकर अभी तक का जो रिटर्न है वो 2858% का है। यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ से ड्रॉ किया है और यहाँ से लेकर के ये जो हाई बनाया है यहाँ तक को लिया है और 2858% का रिटर्न है। ये ट्रेडिंग व्यू का चार्ट है जो सबसे बेस्ट चार्ट है। ये ट्रेडिंग व्यू पे जो चार्ट आपको मिलता है उसमें कोई भी डिले नहीं मिलेगा। आप लाइव मार्केट में भी चार्ट देखेंगे तो सबसे बेहतरीन चार्ट इसी का होता है ट्रेडिंग व्यू का। और यहाँ पर देख सकते हैं कितना बेहतरीन मतलब रिटर्न दे रहा है, 2858% का रिटर्न है जो कि काफ़ी सॉलिड है, काफ़ी बेहतरीन है। वहीं रिटर्न मामले में हम देखिए INFOSYS की बात करते हैं। INFOSYS का रिटर्न यहाँ पर 2001 से हमने चार्ट यहाँ पर पहले से उपलब्ध है, तो 2001 में सारे share में गिरावट हुआ था, वहाँ से हम सबको कैलकुलेट करेंगे, लेकिन TCS में थोड़ा सा डाटा उपलब्ध नहीं था। तो ये 2001 से लेकर के अभी तक का इसमें जो रिटर्न है ये 3571% का है, 3571% का रिटर्न है। तो इसका भी रिटर्न काफ़ी सॉलिड है। देखिए ये सारे stocks है ब्लू चिप stocks है जिसमें आप आंख बंद करके उस समय इन्वेस्ट कर सकते थे। देखिए अगला हमारा जो है वो है WIPRO. WIPRO में देखिए यहाँ पर जो 2001 में गिरावट है वहाँ से लेकर अभी तक का रिटर्न जो है कितना 1968% का रिटर्न है जो कि काफ़ी सॉलिड है। तो ये भी काफ़ी सॉलिड रिटर्न दिया है। उसके बाद चौथा जो है हमारा HCL technology, ये देखिए 2001 से लेकर के अभी तक का रिटर्न की बात करें तो है 7697% का रिटर्न। तो इसका भी रिटर्न काफ़ी ज़बरदस्त है। सबसे ज़्यादा कौन दिया है? HCL technology. गिरावट में आप बाय किए रहते 2001 के गिरावट में कोई भी share, तो चारों share का मैंने बता दिया। अब देखिए इसके टेक्निकल चार्ट की बात करते हैं कि टेक्निकल चार्ट पे कौन सा स्टॉक स्ट्रॉन्ग दिख रहा है, कौन सा चार्ट वीक दिख रहा है। यहाँ पर हम लेते हैं, देखिए यहाँ से हम ड्रॉ करते हैं जो 2001 है वहां से। देखिए यहाँ 2001 से तो ये स्टॉक इस तरह से चला, और फिर यहाँ पर अपना लो बनाता है, फिर यहाँ पर ये स्टॉक देखिए ये अपना हाई बनाया, और फिर यहाँ पर लो बनाया, फिर यहाँ से स्टॉक चला, ये अपना हाई बनाया, फिर यहाँ पर लो बनाया, और फिर देखिए ये स्टॉक यहाँ पर आता है, यहाँ पर हाई बनाता है, फिर यहाँ पर लो बनाता है, और फिर देखिए ये एक नया है। तो इस तरह से इसका चार्ट है। इस चार्ट पे देखिए कहीं की अपने प्रीवियस लो को ब्रेक कर रहा है ये स्टॉक, देखिए कहीं पे ब्रेक नहीं कर रहा है। यहाँ पर थोड़ा सा वीकनेस देखने मिला था, थोड़ा सा वीकनेस, लेकिन जिस प्राइस पर आपने लिया होगा उसी पे यह सपोर्ट लिया 2009 के गिरावट में।
उसके बाद फिर से ये कभी भी अपने लो को ब्रेक नहीं किया, तो ये स्टॉक काफ़ी सॉलिड है। इसका टेक्निकल चार्ट पे ये स्टॉक हमें दिख रहा है कि ये काफ़ी सॉलिड स्टॉक है जिसमें हम लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि ये अपने लो को कभी भी ब्रेक नहीं कर रहा है। प्रीवियस जो लो है उसको कभी भी ये स्टॉक ब्रेक नहीं कर रहा है, तो जो कि काफ़ी सॉलिड चार्ट है इसका। टेक्निकल चार्ट पे ये काफ़ी सॉलिड दिख रहा है ये स्टॉक। उसके बाद जो अगला स्टॉक है हमारा WIPRO, इसके हम चार्ट को ड्रॉ करते हैं। देखिए यहाँ पर हमने शुरुआत किया, यहाँ देखिए हाई बनाया, फिर यहाँ पर लो बनाया, फिर यहाँ से ये हाई बनाया, फिर यहाँ से लो बनाता है, फिर यहाँ से हाई, फिर यहाँ से लो, फिर यहाँ से हाई, फिर यहाँ से लो और फिर यहाँ से एक हाई। तो ये स्टॉक देखिए चार्ट पर, तो इसमें थोड़ा सा वीकनेस आपको दिखेगा इस स्टॉक में। देखिए यहाँ से पहले तो गया, यहाँ पर लो जो बनाया ये तो ठीक था, जिस प्राइस पे यहाँ पर सपोर्ट लिया था वहीं उसी प्राइस पे यहाँ भी सपोर्ट लिया। फिर ये एक नया जो लो बनाया वो हमेशा हायर लो बनाया, हायर लो बनाया, लेकिन यहाँ पर फिर से ये थोड़ा सा उसी प्राइस पे आया जिस प्राइस पे पहले था वहाँ तक। तो ये भी चार्ट काफ़ी सॉलिड है क्योंकि ये भी लो को ब्रेक नहीं किया, लेकिन जो प्रीवियस लो था उसके पास ये कई बार आया है, देख सकते हैं कई बार अपने प्रीवियस लो को ये टच किया है। तो ये स्टॉक उतना सॉलिड नहीं चार्ट पर, लेकिन फिर भी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए बेहतरीन है। थोड़ा सा चार्ट इसका वीक रहा है। HCL technology के कंपैरिजन में इसका चार्ट थोड़ा सा वीक रहा है क्योंकि ये अपने प्रीवियस लो को कई बार टच किया है। देखिए यहाँ पर भी टच किया, फिर यहाँ पे भी टच किया 2020 के भी गिरावट में, लेकिन HCL technology एक ही बार 2008 के गिरावट में प्रीवियस लो को टच किया था। तो ये हो गया हमारा WIPRO और HCL technology का चार्ट। तो टेक्निकल चार्ट में HCL technology WIPRO से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था। अब हम बात करते हैं INFOSYS का। देखिए अब INFOSYS के बारे में हम बात करते हैं तो यहाँ पर फिर से हम यहाँ पर चार्ट ड्रॉ करेंगे 2001 से। देखिए ये लो हाई बनाया, देखिए फिर यहाँ से लो बनाया, फिर देखिए यहाँ से हाई बनाया, फिर यहाँ लो बनाया, फिर देखिए यहाँ पर हाई बनाया, फिर यहाँ पर लो बनाया, फिर देखिए यहाँ पर हाई बनाया, फिर यहाँ लो बनाया, फिर देखिए यहाँ पर हाई बनाया। तो देखिए यहाँ पर अब हम INFOSYS की बात करें, INFOSYS हमारा टेक्निकल चार्ट पे कितना सॉलिड दिख रहा है इसकी बात। देखिए यहाँ पर ये स्टॉक चला, फिर जो यहाँ 2009 में 8 में गिरावट आया तो ये अपने प्रीवियस लो को टच नहीं किया। WIPRO और HCL technology अपने प्रीवियस लो को टच कर रहा था, ये स्टॉक यहाँ प्रीवियस लो को टच नहीं किया। तो WIPRO और HCL technology से यहाँ तक कि इसका टेक्निकल चार्ट जो है काफी सॉलिड है WIPRO और HCL technology के कंपैरिजन में। फिर ये आगे हमेशा हायर लो बनाया, मतलब जो आगे का जो लो है इसका हायर लो है, पिछले लो से काफी ऊपर है। फिर ये यहाँ पर हायर लो बनाया, पिछले लो से काफी ऊपर है। फिर यहाँ जो गिरावट आया 2020 में, यहाँ पे भी ये जो लो बनाया वो हायर लो बनाया, जबकि यहाँ पर इसमें विसर ग्लोबल का जो कंप्लेंट था उसके कारण ऑलरेडी ये शेयर गिरा हुआ था।
उसके बावजूद ये स्टॉक में उतनी गिरावट नहीं हुई कि ये अपने प्रीवियस लो को टच कर सके। तो दोस्तों ये टेक्निकल चार्ट पर HCL technology WIPRO से काफ़ी सॉलिड स्टॉक है infosys। तो अभी तक में हमने देखा कि WIPRO से ज़्यादा सॉलिड टेक्निकल चार्ट था HCL का, और HCL से भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टेक्निकल चार्ट है infosys का। उसके बाद आ जाते हैं हम TCS पे। अब TCS के हम चार्ट को देखते हैं कि TCS किस तरह से परफॉर्म किया है। इसका थोड़ा सा चार्ट आगे से उपलब्ध है, मतलब 2004 से ये यहाँ पर हाई बनाया 2007 में, फिर इसमें एक गिरावट आती है और फिर यहाँ से जो 2009 से ये रैली करता है TCS, तो देख सकते हैं 2015 तक ये स्टॉक कंटिन्यू रैली करता है और फिर यहाँ पर गिरावट आता है और 2016 में लो बनाता है और 2016 के बाद ये फिर से 2019 तक रैली करता है और 2019 के बाद फिर से गिरावट होता है और अपना लो बनाता है और फिर 2020 के लो से ये मोमेंटम पकड़ता है और अभी ये अपना एक नया हाई बना रहा है, जो हाई बनाया है लगभग 3350 रुपये का। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि infosys से भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग चार्ट है किसका, TCS का। अगर हम 2009 के गिरावट को छोड़ दें तो 2009 से जो टेक्निकल चार्ट है TCS का वो infosys से भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। यहाँ 2009 में थोड़ा गिरावट काफ़ी ज़्यादा हुआ था, आपने जो प्रीवियस लो है उसको टच किया था। उसके बाद देखते हैं इसका जो लो बना काफ़ी हायर लो बनाया और 2020 में जो गिरावट था वो भी काफ़ी हाई था। 2016 के गिरावट से 2016 में 1000 रुपये का इसका लो बनाया था, जबकि यहाँ पर 2020 में ये जो लो बनाया वो लगभग 1480 रुपीज़ का, 1480 रुपीज़ का लो बनाया और 1480 रुपीज़ से ये 3350 रुपये तक का जर्नी तय कर चुका है। तो दोस्तों काफ़ी सॉलिड। तो टेक्निकल चार्ट पे आपने देखा कि TCS का चार्ट सबसे स्ट्रॉन्ग है, फिर उससे उसके बाद infosys का चार्ट स्ट्रॉन्ग है, उसके बाद HCL का, उसके बाद WIPRO का। तो टेक्निकल चार्ट पर WIPRO ज़्यादा वीक दिख रहा था क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बोनस शेयर देने के कारण लिक्विडिटी काफ़ी हाई रहता है WIPRO में, जिसके कारण आपको जो है उसमें share price का मोमेंटम थोड़ा स्लो मिलता है। ये हुआ टेक्निकल चार्ट पे। टेक्निकल चार्ट पर आपने देखा कि चार्ट जो है सारे का स्ट्रॉन्ग है, लेकिन उसमें TCS का सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, उसके बाद infosys का, फिर HCL technology का। अब हम बात करते हैं फंडामेंटल एनालिसिस का। फंडामेंटल एनालिसिस में कौन सा स्टॉक मतलब अच्छा है, इसमें हम पी रेशियो को भी लेंगे। जो पी है price to earning ratio. Price to earning ratio होता है कि कौन सा स्टॉक चीपर मिल रहा है, कौन सा स्टॉक सस्ते प्राइस पे मिल रहा है हमें अभी, क्योंकि इस चारों के चारों जो स्टॉक है एक ही सेक्टर से हैं, तो यहाँ पर आप पी को कंपैरिजन में ले सकते हैं एक ही सेक्टर के स्टॉक को कंपेयर करने में। देखिए TCS का मार्केट कैप है 11,62,000 करोड़ का, सबसे बड़ी IT company है और इंडिया की दूसरी सबसे बड़ी कंपनी है ये। पी की बात करें 34.9 का पी है, याद रखिएगा लगभग 35 का है इसका, तो दूसरे के साथ कंपेयर करेंगे। डिविडेंड यील्ड देख लीजिए, डिविडेंड यील्ड भी कंपेयर करेंगे क्योंकि डिविडेंड यील्ड भी काफ़ी शानदार जिस कंपनी का होगा उससे हमें डिविडेंड के रूप में एक फिक्स रिटर्न मिलता रहेगा। तो डिविडेंड यील्ड इसका है 1.21% का और पी है इसका 34.9 का। तो ये फंडामेंटल एनालिसिस होगा हमारा, जिससे हम कंपेयर करें कौन सा स्टॉक चीपर मिल रहा है, सस्ते प्राइस पे हमें मिल रहा है। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो देखिए 39.1% है, और जबकि रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 48.9%, तो ये तो काफ़ी बेहतरीन है। उसके बाद प्रमोटर्स होल्डिंग 72.2% है इसमें। उसके बाद यहाँ पर डेट की बात करें तो डेट देख लीजिए कंपनी के ऊपर है 7,795 करोड़ का, और कंपनी के पास रिजर्व जो है कुल वो 86,000 करोड़ का है, और कंपनी जो इन्वेस्टमेंट कर रखा है वो 29,000 करोड़ का। तो ये कुल पैरामीटर्स है जिस पे हम कंपेयर करेंगे। तो अब अगले स्टॉक को देखते हैं। हमारा अगला जो स्टॉक होगा वो infosys होगा। infosys का जो पहला मार्केट कैप है उसको देख लेते हैं। infosys का देखते हैं तो infosys का देख लीजिए मार्केट कैप कितना है, 5,98,000 करोड़। तो ये मार्केट कैप में TCS से आधा है, वो 11 लाख करोड़ से भी ज़्यादा था मार्केट कैप, यहाँ 5,98,000 है, तो लगभग 50% है, क्योंकि 12 लाख उसका भी नहीं था, लेकिन ये 6 लाख के लगभग करीब है, तो लगभग 50% मान सकते हैं। उसके बाद इसके पी की बात करें 31 का पी है, जबकि TCS का 35 था। तो पी में infosys ज़्यादा मतलब चीपर मिल रहा है, आपको 4 रुपीज़ जो है कम देना पड़ रहा है, मतलब 1 रुपया के अर्निंग के लिए। मतलब infosys 1 रुपया अर्न करता है तो उसके लिए इन्वेस्टर कितना देने के लिए तैयार है, 31 रुपया, जबकि TCS के 1 रुपया के अर्निंग के लिए 35 रुपीज इन्वेस्टर देने के लिए तैयार था। अब देखिए डिविडेंड यील्ड 1.92% का डिविडेंड यील्ड है, जबकि TCS का इससे कम था, तो डिविडेंड यील्ड में भी ये कंपनी TCS से ज़्यादा शानदार है। उसके बाद प्रमोटर्स का होल्डिंग इसमें काफ़ी कम है 13%, उसमें 72%। लेकिन ब्लू चिप कंपनियों में कोई खास मैटर नहीं करता है, अगर बिजनेस स्ट्रांग है, कंपनी अच्छा प्रॉफिट कर रही है तो प्रमोटर्स होल्डिंग ज़्यादा मैटर नहीं, क्योंकि ये 13% भी एक बड़ा अमाउंट होता है, तो जो कि प्रमोटर को सेल करने के बाद आपको न्यूज़ में बहुत जल्द आ जाएगा। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें 27.2% है, जबकि TCS इससे काफ़ी ज़्यादा था। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 35.2%, जबकि TCS का इससे काफ़ी ज़्यादा था, लगभग 49 के आसपास। अब वहीं पर बात करें डेट का, तो कंपनी के ऊपर जो डेट है 5,325 करोड़ का, और कंपनी के पास जो रिजर्व है 74,000 करोड़ का, और कंपनी जो इन्वेस्टमेंट कर रखा है 14,000 करोड़ का। तो सारे के सारे IT कंपनियां जो है वो आपको कैश रिच कंपनियां ही दिखेंगे। देख सकते हैं 74,000 का रिजर्व है, और कंपनी जो प्रॉफिट अर्न कर रही है वो देख लीजिए 90,000 करोड़ का प्रॉफिट ईयरली अर्न कर रहा है, तो जिसको हम यहीं पर कंपेयर में ले चुके हैं, क्योंकि पी देखा मतलब हम 1 रुपया अर्निंग के लिए कितना प्राइस पे कर रहे हैं, इसमें सारा चीज इंक्लूड हो गया, कंपनी का अर्निंग, जो है और उसके कंपेयर में कितना हम प्राइस उसको पे कर रहे हैं। तो ये हो गया infosys का। infosys जो है डिविडेंड के मामले में ज़्यादा शानदार है, चीपर प्राइस पे मिल रहा है क्योंकि इसका पी जो है 4 रुपीज़ कम है, मार्केट कैप भी इसका लगभग काफ़ी कम है। तो यहाँ से हमें इसका जो ग्रोथ दिखता है ऊपर जाने का वो ज़्यादा दिखता है क्योंकि मार्केट कैप कम है। ये और ज़्यादा मार्केट कैप आगे ले जा सकता है, मतलब और ज़्यादा इसमें हमको ज़्यादा ग्रोथ देखने मिल सकता है। अगला है हमारा HCL technology. तो अब हम HCL technology को देखते हैं। इसका जो मार्केट कैप है 2,55,000 करोड़। तो ये देख सकते हैं कि ये तो infosys का भी आधा से भी कम है, infosys से काफ़ी नीचे है। और बात करें यहाँ पर TCS से लगभग 5 गुना, मतलब TCS इससे 5 गुना बड़ा है, लगभग 5 टाइम्स बड़ा है, थोड़ा सा 5 टाइम्स से कम है लेकिन काफ़ी बड़ा है। और पी की बात करें मात्र 23 का पी मिल रहा है, तो काफ़ी सस्ता ये स्टॉक है। TCS मिल रहा था 35 के पी पर, infosys मिल रहा था आपको 31 के पी पर, और ये मात्र 23 के पी पे मिल रहा है। डिविडेंड यील्ड देख लीजिए 1% का है, तो डिविडेंड यील्ड इसका TCS infosys दोनों से कम है। अब हम बात करते हैं प्रमोटर्स होल्डिंग का। इसमें 60% प्रमोटर्स का होल्डिंग है, काफ़ी शानदार है। आप देखिए इसका पास जो रिजर्व है कंपनी के पास 59,000 करोड़ का है। तो सारी कंपनियां जो IT sector की वो कैश रिच कंपनियां ही आपको मिलेगा। डेट की बात करें 6,422 करोड़ का डेट है कंपनी के ऊपर। इन्वेस्टमेंट जो कंपनी कर रखा है 6,862 करोड़ का इन्वेस्टमेंट कर रखा है कंपनी। और रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो 20% का रिटर्न ऑन इक्विटी है इस कंपनी का। रिटर्न ऑन कैपिटल इंप्लाइड की बात करें 26% का है। तो दोनों चीज में ये infosys और TCS दोनों से नीचे है, काफी नीचे है रिटर्न ऑन इक्विटी के मामले में, रिटर्न ऑन कैपिटल इंप्लाइड के मामले में। तो ये कंपनी infosys और TCS दोनों से काफी पीछे है HCL technology, लेकिन पी जो है वो काफी सस्ते पी पे ये स्टॉक हमें मिल रहा है। अब हम बात करते हैं WIPRO का। WIPRO देख लीजिए 2,95,000 करोड़ का मार्केट कैप है। तो ये मार्केट कैप में TCS से छोटी है, infosys से भी छोटी है, लेकिन HCL technology से बड़ी कंपनी है, बस थोड़ा सा मार्केट कैप इसका बड़ा है। और इसका पी देखिए 27.3 का पी है, तो इसका HCL technology से पी ज़्यादा है, जबकि infosys और TCS से इसका पी कम है। डिविडेंड यील्ड की बात करें तो डिविडेंड यील्ड इसका काफ़ी कम है, 0.19% का डिविडेंड यील्ड है। तो पता IT sector के जो कंपनियां हैं उसका डिविडेंड यील्ड जो है 1% से काफ़ी ज़्यादा है, तो वही इसका डिविडेंड यील्ड काफ़ी नहीं के बराबर है। मतलब इसमें जो है आपको एक जो पैसिव इनकम होगा वो नहीं मिलने वाला है। तो अगर आप पैसिव इनकम चाहते हैं कि आपको इन्वेस्टमेंट पे लगातार रिटर्न मिलता रहे तो वो आपको infosys और TCS में ही मिल सकता है। WIPRO में आपको यहाँ पर कुछ खास रिटर्न नहीं मिलने वाला है डिविडेंड के रूप में। अब बात करें रिटर्न ऑन इक्विटी की, 19.6% है रिटर्न ऑन इक्विटी। तो ये सारे मतलब जो भी तीनों कंपनी था तीनों से कम है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉय 22.5%, ये भी तीनों कंपनियों से कम है TCS से, INFOSYS और HCL technology से। प्रमोटर्स होल्डिंग 73% है, तो काफ़ी शानदार है। कंपनी के पास जो रिजर्व की बात करें 53,000 करोड़ का है। कैश रिच कंपनी है, चारों चारों कंपनियां कैश रिच है। डेट की बात करें 8,900 करोड़ का डेट है कंपनी के ऊपर, और वहीं इन्वेस्टमेंट की बात 18,000 करोड़ का कंपनी इन्वेस्टमेंट कर रखा है। तो ये कंपनी पी के मामले में दो कंपनियों से सस्ता है, TCS से और INFOSYS से, लेकिन डिविडेंड यील्ड जो कि हमें एक पैसिव इनकम जनरेट करके देता है, जो IT कंपनियां है उसमें ये कंपनी काफ़ी पीछे है। जो 1% डिविडेंड यील्ड है HCL का, 2% है INFOSYS का और 2% से थोड़ा कम है TCS का। तो यहाँ तो 2% का जो अर्ली प्रॉफिट हमें मिलेगा वो कम मिलेगा इस स्टॉक से। तो हम WIPRO में कभी भी इन्वेस्ट करना पसंद नहीं करेंगे। अगर हम IT sector के स्टॉक की बात करें तो हम किस में पसंद करेंगे, HCL technology, INFOSYS में, क्योंकि वो मार्केट कैप भी थोड़ा कम है TCS से और डिविडेंड भी काफ़ी शानदार देता है। कंपनी का जो फ्यूचर ग्रोथ है वो भी काफ़ी बेहतरीन है। और कमेंट बॉक्स में आप अपना व्यू जरूर बताइएगा, आप चारों स्टॉक में किस में इन्वेस्ट करना पसंद करेंगे। शायद इससे बेहतरीन आपको कंपैरिजन कहीं देखने नहीं मिलेगा, क्योंकि आपको टेक्निकल चार्ट पे भी दिखा दिए कि जो INFOSYS TCS है टेक्निकल चार्ट पर काफ़ी स्ट्रॉन्ग है WIPRO से, और WIPRO ऐसे भी डिविडेंड यील्ड काफ़ी कम दे रहा है। तो 2% का अंतर है लगभग डिविडेंड यील्ड में, 1.5% से 2%। तो इतना डिविडेंड यील्ड का अंतर, मतलब हमको हर साल जो है 2% से 1.5% 2% कम रिटर्न मिलेगा। तो लॉन्ग टर्म में समझ सकते हैं हमारा रिटर्न कितना प्रभावित होगा। तो हम तो INFOSYS में और HCL technology में इन्वेस्ट करना पसंद करेंगे, WIPRO में इन्वेस्ट करना पसंद नहीं करेंगे। आप अपना व्यू जरूर शेयर कीजिएगा और इस तरह के अगर बेहतरीन कंपैरिजन वाले वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा, ताकि हमें आपके लिए मोटिवेशन मिल सके वीडियो बनाने के लिए।